जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल में जाओगे, राइट साइड में नीचे आपको रजिस्टर का ऑप्शन दिखेगा, जिससे कि आप popularity battle के लिए रजिस्टर कर सकते हो। लेकिन popularity battle है क्या, आइए जानते हैं। दोस्तों जैसे ही आप अपनी स्क्रीन को राइट स्वाइप करेंगे, राइट साइड में नीचे आपको पॉपुलैरिटी देखने को मिल जाएगी, जिस पर टैप करके आपको न्यूली एडेड popularity battle देखने को मिल जाएगा। इस पे जाएंगे, ये क्या है, इसको कैसे यूज करना है, कैसे इसमें रजिस्टर करना है, ये सब मैं आपको आसानी से हिंदी में सिखाने वाला हूँ, जो कि आपको बिल्कुल बेहद आसान तरीके से समझ आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहली चीज, अगर आपको popularity battle के लिए रजिस्टर करना है तो कम से कम आपकी आईडी दो लेवल की या उससे ज्यादा की होनी चाहिए, जो कि मुझको लगता है सभी प्लेयर की होगी ही। और उसके अलावा दोस्तों आपका जो पॉपुलैरिटी लेवल है वो कम से कम चार होना चाहिए, यानी कि आपकी पॉपुलैरिटी कम से कम एक लाख होनी चाहिए। ये आप कैसे पता लगाएंगे, बस अपनी पॉपुलैरिटी पे क्लिक करें। यहाँ पर लेफ्ट में आपको देखने को मिल जाता है लेवल फोर की मेरी पॉपुलैरिटी है, जो कि पांच लाख चौरासी हजार की है। आपकी कम से कम एक लाख पॉपुलैरिटी होनी चाहिए। जिनकी एक लाख से कम है ना, उनको भी अभी इतनी ज्यादा घबराने की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो रजिस्ट्रेशन पीरियड है पॉपुलैरिटी का, ये आपका चलेगा 22 तारीख से 29 तारीख तक, यानी 22 अगस्त 2023 से 29 अगस्त 2023 तक। उसके बाद भी आगे फ्यूचर में आएंगी बैटल, पर अभी जो बैटल है वो 29 तारीख को इसका रजिस्ट्रेशन ऑफ हो जाएगा। तो 29 तारीख से पहले पहले आप अगर अपने दोस्तों से बोल के अपनी दूसरी आईडी से खेल खेल के अपने आप को पॉपुलैरिटी भेज के एक लाख अपनी पॉपुलैरिटी कर पाते हैं, तो आप भी इस बैटल के लिए रजिस्टर कर पाएंगे। दोस्तों उसके बाद होगा क्या, उनतीस तारीख को रजिस्ट्रेशन ऑफ हो जाएंगे और उनतीस अगस्त से उनतीस सितंबर तक पूरा एक महीना चलेगी popularity battle, जिसमें अलग अलग प्लेयर के साथ आपको कॉम्पीट करना पड़ेगा। और इसे कॉम्पीट करके एक महीने बाद जो भी प्लेयर जीतेगा, मतलब मल्टीपल प्लेयर जीत सकते हैं, आपने जिन जिन लोगों को हराया है उनको भी कुछ ना कुछ रिवॉर्ड्स मिलेंगे। ऐसे आप जितनी बैटल जीतते जाएंगे उतने आपके नाम रिवॉर्ड्स आते जाएंगे और एक महीने बाद आप उनको अपने जो इन गेम मेल होता है ना उसमें कलेक्ट कर पाएंगे रिवॉर्ड्स को। अब देख सकते हैं आप यहाँ पर लेवल रिवॉर्ड दे, दे रखे हैं इन्होंने। लेवल रिवॉर्ड क्या है, जो बैटल आप जीतेंगे, देखना दोस्तों टोटल दस बैटल होगी, एक महीने तक बैटल चलेगी तो तीन दिन की एक बैटल होगी। हर तीन दिन में आपको नया ओपोनेंट मिलेगा जिसके साथ आपको वापस कॉम्पीट करना पड़ेगा। कॉम्पीट क्या करना है, सिंपल से मैं आपको रूल्स बता देता हूँ। रजिस्ट्रेशन पीरियड आपको यहाँ पर दिख ही रहा है, उसके राइट में है। हर तीन दिन में आपको अपने ही जैसे किसी प्लेयर के साथ मैच मेकिंग मिलेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि मेरी पांच लाख पॉपुलैरिटी और मेरे को डायनामो मिल जाए सीधे ओपोनेंट में, जिसकी तो कई ज्यादा मिलियन में पॉपुलैरिटी है, ऐसा नहीं होगा। अगर आपका लेवल फोर है तो हो सकता है आपको लेवल फाइव या मतलब जैसे आपकी ढाई लाख पॉपुलैरिटी है तो हो सकता है आपको दो लाख या तीन लाख पॉपुलैरिटी वाले प्लेयर ही मिले, इससे ज्यादा के नहीं मिलेंगे। उसके बाद आपको दोनों को कॉम्पीट करना है, मतलब तीन दिन तक पॉपुलैरिटी चलेगी, या बैटल चलेगी popularity battle. तो उन तीन दिन में जिस प्लेयर का सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी मिलेगी ना अपने दोस्तों से या किन्हीं भी लोगों से, वो जीत जाएगा वो बैटल। तो मान लो अगर मुझको दो हजार पॉपुलैरिटी मिली है और मेरे ओपोनेंट को एक ही हजार मिली है, तो मैं ऑब्वियस सी बात है मैं दो हजार मतलब एक हजार पॉइंट से मैं जीत चुका हूं, तो मैं वो बैटल जीत जाऊंगा और मैं आ जाऊंगा नेक्स्ट बैटल में। लेकिन जो हारा है वो ऐसा नहीं कि वो बाहर हो जाएगा, वो भी खेलेगा, वो अगली बैटल खेलेगा, किसी और के साथ खेलेगा। तो ऐसे हर तीन दिन तक बैटल चलेगी, तीन तीन दिन में चलेगी और ऐसे दस राउंड होंगे, दस राउंड के बाद आपको विनर्स मिलेंगे। लेकिन दोस्तों क्या होगा, जैसे तीन दिन बाद मैं जीत गया तो मैं एकदम से अगले प्लेयर के साथ मैच मेकिंग में नहीं आ जाऊंगा, दो घंटे का पीरियड गेम को लगेगा ये डिसाइड करने में कि आपको अगला ओपोनेंट आप ही के लेवल का देना है तो कौन सा देना चाहिए। तो उन दो घंटे तक आपको जो भी पॉपुलैरिटी मिलेगी ना वो किसी भी बैटल में काउंट नहीं होगी। जब आप किसी प्लेयर के साथ मैच मेकिंग में आ जाते हैं, जब मालूम चल जाता है आपको आपका ओपोनेंट सामने दिख रहा है, उसके बाद स्टार्ट होगा काउंट होना कि आपको पॉपुलैरिटी कौन सी मिलेगी, कितनी मिली है और कौन जीतेगा। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा क्या होगा, आप अगर कोई भी popularity battle जीत जाते हैं तो जो लूजर है आपका ओपोनेंट, उसकी 50% पॉइंट्स के आप ले सकते हैं, मतलब आप उसकी 50% पॉइंट्स को अपने हिस्से में ला सकते हैं। जैसे कि अगर मेरी 2000 पॉपुलैरिटी थी और मेरे ओपोनेंट की एक ही हज़ार रही और मैं जीत गया, तो उसकी जो 1000 पॉपुलैरिटी पॉइंट्स है ना, उनमें से 500 पॉइंट्स मुझको क्रेडिट हो जाएंगे और ये आगे ऐसे ही बढ़ता जाएगा। तो नीचे आप देख ही सकते हैं कुछ ऐसा दिखने वाला इंटरफेस के आपको टाइम भी यहाँ पर टाइमर दिख जाएगा कि इतने घंटे बचे हैं आपकी popularity battle एंड होने में। तो उतनी देर में आपको अपने फ्रेंड्स या किसी से भी पॉपुलैरिटी मांगनी है या फिर आप अपनी दूसरी आईडी से भी खुद को पॉपुलैरिटी भेज सकते हैं। इन्होंने मिथिक हेलीकॉप्टर भी दे रखा है पॉपुलैरिटी, मतलब आप ये किसी को भेजते हैं ना तो सामने वाले प्लेयर की सीधे एक लाख पच्चीस हजार से पॉपुलैरिटी बढ़ा सकते हैं। तो कई सारे आपको ऐसे एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड देखने को मिलेंगे, जैसे मिथिक पोज आपको देखने को मिल जाता है और भी कई सारी चीजें। और जो लोग टॉप हंड्रेड में आने वाले ना, मतलब फर्स्ट से टॉप टेन में आने वाले इस बैटल में, उनको तो मिथिक टाइटल भी मिलेगा, मिथिक नेम टेक भी मिलेगा। वैसे ये साठ दिन तक ही रहेगा तो इसे परमानेंट टाइटल है नहीं, पर कोई बात नहीं, साठ दिन बाद भी जो कंपटीशन वापस आएगा उसमें जो जीतेगा उसको वापस इसे मिलते जाएंगे। और जो ग्यारह से सौ के बीच में आएगा उनको लेजेंडरी रिवॉर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, अलग अलग टाइम पीरियड के हिसाब से आपको देखने को मिल जाएंगे। तो टाइटल तो वन से लेकर हंड्रेड वाले सभी को मिलेगा, बस उनको लेजेंडरी मिलेगा और किन्हीं को मिथिक मिलेगा। तो बस आपको करना क्या है, नीचे रजिस्टर का ऑप्शन आ रहा होगा, उसको टैप करना है, आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा। और जैसे ही आपका राउंड स्टार्ट हो तो आपको बस अपने फ्रेंड से पॉपुलैरिटी मांगनी है या फिर एक्सचेंज करनी है पॉपुलैरिटी या खुद को अपनी आईडी से पॉपुलैरिटी भेजनी है। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। प्लीज यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।